तो हेलो डियरे स्टुडेंट्स कैसे हैं आप सो भी उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे आज की वीडियो में क्या देखने वाले हैं थम्निल में आपने बिल्कुल अच्छे तरीके से देख लिया होगा तो चलिए प्यारे भाईयो अगर चैनल को भी तक स गुना करके इसको सही रूप में लाना पड़ेगा चुकि नीचे में अलग लग गुननखंड के रूप में तो है लेकिन उपर में भी गुननखंड के रूप में अलग लग से अगर आप इसको ABC करके मान भी लेते हैं तो भी आपको ABC का मान निकलने में बहुत कठीन होगा तो इसको हम थोड़ा से solve करते हैं, थोड़ा से हल करते हैं, ठीक है, क्या करना पड़ेगा, गुना करना पड़ेगा, या तो आप इसको अलग रफ में भी कर सकते हैं, या फिर सामने में भी कर सकते हैं, ठीक है, तो चलिए हम सामने में ही गुना कर लेते हैं, किस तरीके से, आ और नीचे में उपर में x-3 बच गया ना तो x-3 नीचे वाले को भी इसी तरीके से गुना करेंगे तो x square plus 3x और पलस कितना आ जाएगा 2 और इन 2 में x plus 3 बच जाएगा integral x के साफ x अब इसको थोरा सब और गुना करना है ठीक है तो देखेंगे और प्लस x-3 से गुना करेंगे तो खेयरまあ ऐहां SAY की हो जाएगा यहां सब्सकजर से और नीचे वाले के सॉर्व वहना है उसकिलाईगा फिंस हरनाइब तो दिखे ऐक्स की उसकोएड हो जाएगा फिर फिर हो जाएगा कि-ष्री हो जाए कर। के option हो 5루 को तीन व्ला करेंगे अ यहां पर गलती हो है कि आयो फंपर मैं एग्स क्यों को इससे बुस्टी किया ठीक है फिर माइनस त्री एक्स को इससे गुना किया फिर इससे माइनस त्री एक्स को माइनस त्री से गुना करेंगे तो पलस नाइन एक्स आएगा पलस नाइन एक्स आएगा यहां मिश्टिक हो गया ठीक है पलस टू एक्स माइनस सिक्स ठीक है यहां यहां भी होगा क् और फिर यह 2 को X से पुना करेंगे तो पलस 2X और पलस कितना हो जागा तीन दूनी 6 integral X के साफ X ठीक है अब देखो integral of X cube बला नहीं है कोई टर्म तो X cube बला को रहने 2 प्लस 6X स्क्वाइब हो जाएगा फिर क्या है 9, 2, 1, 11, दूनों को जो रहेंगे तो पलस 11X हो जाएगा और मानस 6 हो जाएगा ठीक है और नीचे वाला को देखो x cube रहने दोında plus 3X square소 ग्यार आपको इसको प्रोपर फंक्शन के रूप में च्वाल सेंसे मानुपा रहा है इसको क्या मैं म glow ment इंतडर्बिझारं ग्यात करने के लिए आपको इसको प्रॉपर फंक्शन कlor में लाओ आप पड़ेगा मतलब उपर में पावर कम होना चाहिए तो उसके लिए आप क्या करेंगे नीचे वाले से उपर वाले में भाग करेंगे और उसको अलग प्रोपर फ्रंक्शन के रूप में चेंज करेंगे तो देखेगा इसको अगर इससे हम भाग करते हैं तो नीचे वाला क्या लिखेंगे यहां इस तरीके से x cube plus six x square plus 11 x और प्लस छो इससे भाग देंगे किसमें उपर बाला में x cube minus six x square plus 11 x minus 6 कितने से पहला वाला से पहले वाला को cancel करना है तो एक से गुना करना पड़ेगा cancel हो जाएगा पहला बाकि सब जाए बहार में ठीक है x cube को एक से गुना करेंगे तो एक से गुना करेंगे तो सब इतना के इतना सेम से उतर जाएगा 6 x square plus 11 x plus में 6 अब घटाना पड़ता है न भाग में तो घटाने के लिए सब का चीन बदलेंगे अलजेब्रा में x cube से x cube हो जाएगा cancel बचेगा minus six x square minus six x square तो कितना हो जाएगा minus 12 x square यहाँ plus 11 x यहाँ minus 11 x यह भी cancel हो जाएगा minus 6 minus 6 कितना होगा minus 12 तो इसको हम क्या लिख सकते हैं एक लिखना होगा plus जो भी cancel है आप सको उपर में minus 12 x square minus 12 और बटा जिससे भाग दिये हैं उसको हम नीचे में लिख देंगे x cube plus 6 x square plus 11 x plus 6 इस तरीके से लिखा जा सकता है ठेक है तो इस पूरे term को हमने change कर दिया इसमें तो देखेंगे इसको हम किस तरीके से लिख सकते हैं integral of इस तरीके से 1 और minus देखो यहाँ से इस दोनों में से minus common लेके डारेकर बाहर में ले आए तो उपर में plus plus बच जाएगा ना दोनों में हाँ तो उपर में लिख देंगे ऐसे करके 12 x square plus 12 और बटा में क्या नीचे बला term x cube plus 6 x square plus 11 x plus 6 x cube plus 6 x square plus 11 x plus 6 अब इस पूरे का integral x के साफ इस ग्याद किया जा सकता है देखिए गा नीचे में x का power 3 नहीं उपर में x का power 2 है कर सकते हैं ना तो देखिएगा integral of 1 का integral किसके साफ x x के साफ x इस दुनों में constant 12 common आ रहा है तो माइनस 12 constant हम बाहर निकाल लेते हैं 1 upon क्या बच जाएगा यह देखिए x q plus 5 x square plus 7 x plus 6 नीचे वाला टर्म है ना नीचे वाला नीचे वाला नीचे वाला नीचे वाला नीचे वाला इसको इस यह फेक्टर लिख सकते हैं कि नहीं x plus 1 x plus 2 into x plus 3 बिल्कुल तो यह हो जाएगा x plus 2 into x plus 3 यह है ना इसको हम मान लेते हैं ए बच्टा में पहला वाला गुनानखंड x plus 1 और b plus b बच्टे में दूसरा वाला गुनानखंड x plus 2 और c बच्टे में तीसरा वाला गुनानखंड x plus 3 यह माना जा सकता है ठीक है तो यह भाग जो हमने दिया है इसको हम करते हैं साफ उमेद करते हैं, यहां तक जो है, समझने में किसी भी परकार का डाउट नहीं होगा, कोई दिक्कत नहीं होगा अब यहां से कैसे solve करना है, तो आपको पता ही है, इसको partial fraction वाला method से, इसमें ABC का मान आपको ग्याद करना है नीचे वाला से नीचे वाला कठी जाएगा बचेगा उपर वाला तो उपर वाला को हम लिखते हैं एक है इधर तो एक लिख दिया हमने इधर A है A के नीचे वाला से इसमें अगर हम भाग करते हैं तो X प्लस 2 और X प्लस 3 बचता है न और इसी तरह की से C का करेंगे तो यह बचेगा X प्लस 1 इंटू X प्लस 2 ठीक है अब आपको ABC का मान गयाद करना है सब में दूदू को गुनन खंड है A का मान निकलना है तो BC में भी common मिल जाएगा B का मान निकलना है तो A और C में भी common मिल जाएगा तो इस तरीके से आप गयाद करेंगे तो देखे हैं यदे इसमें क्या करेंगे X का अलग-अलग मान रखेंगे X बराबर क्या रखा जाए जिस से हमको B और C 0 हो जाए BC क्यों 0 होगा क्यूंकि हमको A का मान चाहिए पहले जिसका मान चाहिए उसके अलबाभा बस अब इसमें और इसमें चलना पड़ेगा तो इसमें minus 1 रखेंगे तो 2 में से घटके 2 हो जाएगा इधर बचेगा 2A, इधर बचेगा 1 तो A का value क्या आजाएगा? 1 by 2 यहां से आपको क्या हुआ? A का value निकल गया अब आपको क्या निकलना है? B का value तो b के value के लिए आपको a और c को 0 करना पड़ेगा तो a और c में आप common खोजो x plus 2 है x plus 2 है मान क्या रखना पड़ेगा minus 2 रखना पड़ेगा x plus 2 को 0 करने के लिए x का value minus 2 रखेंगे तो 0 होगा न हाँ तो देखेगा यहां से यह दोनों तो हो गया 0 बचेगा b इसमें minus 2 रखेंगे तो minus 2 और plus 1 minus 1 होगा और minus 2 plus 3 1 हो जागा तो यह हो गया minus 1 minus b बड़ावर 1 है तो b का मान क्या आ जाएगा यहां से minus 1 आ जाएगा तो यह भी आ गया अब क्या रखा जाए x का value तो c का मान चाहिए तो इस दोनों में common खो जाएगा तो x का मान minus 3 रखेंगे तो आ जाएगा यहां से आपको c का value c का value कैसे आएगा तो दिखेंगा इसमें आप minus 3 रखेंगे तो minus 3 plus 1 कितना होगा minus 2 हो जाएगा और minus 3 plus 2 कितना होगा minus 1 हो जाएगा minus 2 और minus 1 को गुना करेंगे तो 2 होगा तो 2C बराबर 1 आया तो C बराबर हो जाएगा 1 by 2 ठीक है A का value आया 1 by 2 B का value यहीं पे यहीं पे यहीं पे हुआ देखेगा 12 X square plus 12 है तो यहां से 12 common लिए है तो X square plus 1 तो बच जाएगा X square plus 1 बचेगा ठीक है तो इधर से X square plus 1 पूरा को मानना पड़ेगा X square plus 1 को ठीक है तो देखेगा यहां से थोरा से change हुआ है X square plus 1 हो जाएगा ठीक है X square plus 1 होगा अब यह आपको A और B का value अलग अलग निकलेगा A और B का value यह नहीं आएगा चुकि हम यहां पर mistake कर देए थे X square plus 1 में यहां 12 common लिये थे 12 constant बाहर निकाले थे तो X square plus 1 तो बचना था ना हाँ तो देखो यहां से आप X का value minus 1 रखेंगे यह तो यह तुनों 0 हो गया X का minus 1 रखेंगे तो minus 1 रखने पर इधर कितना आया था minus 1 रखे थे तो 2 हो गया था यहां रखे था 2 हो गया था यह हो गया था 2 A ठीक है यह हो गया था 2 A और बरावर कि इधर क्या होगा तो minus 1 रखेंगे तो minus 1 का square 1 हो जाएगा 1 और 1 कितना हो जाएगा 2 तो 2 A बरावर 2 आया तो A का value क्या आएगा 1 तो A का value यहां से आजाएगा 1 X का विल्यों माइनस 2 रखेंगे माइनस 2 रखेंगे कपड़ा कहा गया X का विल्यों माइनस 2 रखेंगे तो यह और यह 0 हो जाएगा B कमान बचेगा माइनस 2 रखने पर इथर क्या होता है 2 का स्कार 4 पलस 1 हो जाएगा B कमान माइनस 2 पलस 1 कितना होगा minus 2 plus 1 minus 1 हो जाएगा और minus 2 plus 3 1 हो जाएगा तो देखिए का minus b बराबर क्या आया 5 तो b का मान क्या आजाएगा minus 5 ये हो गया b का value minus 5 c का मान निकालना है तो उसके लिए मान तो वही रखना पढ़ेगा common factors ये वाला minus 3 रखेंगे minus 3 रखेंगे तो इधर कितना हो जाएगा 9 plus 1 ठीक है और इधर कितना हो जाएगा minus 3 plus 1 कितना होगा minus 2 और minus 3 और plus 2 करेंगे तो ये हो जाएगा minus 2 c minus 2 c ने plus 2 c बराबर आगया 10 तो c बराबर कितना आजाएगा 10 बटा दू मतलब 5 आजाएगा C कमान क्या आगया 5 इस तरीके से जो कपरा रख दिये हम mistake हुआ ABC कमान निकल गया अब आपको क्या करना है integral में रख देना है ठीक है तो now कैसे रखेंगे तो दिखेंगा पहले से तो integral x का था 1 का integral x के साथ x ही होगा और minus 12 है तो minus 12 रहने देते हैं अब यह बना पूरा टर्म को हमने यह वाले पूरे टर्म को हमने यह माना था ठीक है ए बट्टा में करके तो ए कमान एक आया ना तो integral of एक बट्टा में x पलस 1 रख देंगे ठीक है integral x के साथ एक्ष और पलस b है b कमान माइनस 5 है तो माइनस 5 integral of एक बट्टा में x पलस 2 हो जाएगा integral x के साथ x c कमान के आया पांच आया है तो पलस 5 integral of 1 अपून x पलस 3 हो जाएगा integral किस के साथ x x के साथ x यहां से हम कर देंगे ब्रैकेट को बंद तो देखिएगा x minus 12 और mod के अंदर में क्या आएगा यह आएगा mod के अंदर में ब्रैकेट के अंदर में log of mod of x पलस 1 हो जाएगा यह हो जाएगा minus 5 log of mod of x पलस 2 ठीक है और पलस 5 log of mod of x पलस 3 ठीक है और ब्रैकेट बंद और पलस c होगा यह 5 log of x plus 3 है यह 5 log of x plus 2 है इसर मैच करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा यह जो minus है ना इसको आप अंदर में गुना कर दो तो यह बाहर में सिर्फ plus रहने दो और minus से सब यह अंदर में multiply कर देंगे तो क्या हो जाएगा यह हो जाएगा minus log of mod of x plus 1 और यह बाला plus में हो जाएगा plus आदेखे यह power जो गुना में log के गुना में इसको मुसके power में भेज सकते हैं 5 को तो यह हो जाएगा plus log of mod of x plus 2 और इसका क्या हो जाएगा power 5 ठीक है और ये बोजागा माइनस चुकि बाहर से माइनस हम भेज़े हैं अंदर तो माइनस लॉग ओफ मॉड ओफ एक्स पलस थिरी का पावर पाँच कर सकते हैं इस तरीके से ठीक है और पलस सी माइनस हम सभी को अंदर भेज़ दिये तो देखिएगा क्या बज़ता है एक्स पलस बार ये जो हाँ ना अंदर भला टर्म इसको आप सॉल्व करो जो भी क्या है पलस भला है चलिए इसको लॉग ओफ देखिए जो भी माइनस माइनस भला है दोनों क्या हो रहा है उन्दून क्या हिए तो इसका श्पलस बार था. इसको फारतूर के समझा सकते थे लेकिन बोड पे जगा नहीं बचने के कारने इसको यहीँ पर समझाना पड़ा यहीं पर इतना दूम में समझाना पड़ा तो प्यार भाई उम्मिद करते हैं समझ गए होंगे आप लोग 12 के स्टूडेंट है इतना तो समझ भी सकते हैं तो चलिए नोट कर लेजे स्क्रीन सोर लेकर के फिर बरते हैं अपने नेक्स्ट कॉस्टन नमबर 29 पे उसको भी बरही लेते हैं 1 अपन X plus 1 का होल स्क्रीन है और इंटू X स्क्रीट publicly है इसको क्या मौनर यहीं दगिए जो भी होल स्क्रीट वह तरम है उसको दो चालम में मानना χोता है तो अ बट्टा एक बर्वार टो करके माननेगा और पलस B बट्टे एक बर्वार 2 두 करके मानेगे मानेक को हो ठीक है और जो भी सीधी एक्स के पावर में रहे फोल स्कॉर वलम नहीं रहे तो इसको cx Studios दो चड़ में पहले ही मान लेंगे एक ही बार में ठीक है बट्टा x square प्लस 1 अब इसको सॉल्ड करेंगे नीचे वाला से नीचे वाला कटेगा ही, बचेगा सिर्फ ऊपर वाला, तो देखते हैं यहां से क्या बचता है उपर वाले में, ए इससे हम भाग करेंगे, इसमें तो ए को कट जाएगा, बचेगा x plus 1 और in 2 में x square plus 1 बचेगा plus B की बारी x plus 1 के whole square से इसमें भाग देंगे तो बचेगा सिर्फ x square plus 1 अब किसकी बारी तो c x plus d की बारी इससे अगर इसमें भाग करते हैं तो सिर्फ x plus 1 का whole square बचेगा समझ गया यहां तक कि यहां तक समझने में तो कोई दिकत होना ही ने जाए थोड़ा calculation है इसमें अब हमको लगता है इसको गुना करना पड़ेगा सभी को चलिए करते हैं गुना A into में x को x square से गुना करेंगे तो x cube x को 1 से गुना करेंगे तो x plus 1 को x square से गुना करेंगे तो x square और 1 को 1 से गुना करेंगे तो 1 ही होगा अब b की बारी plus b into x square plus 1 इसको नहीं हल करेंगे ऐसे ही चुकि गुना तो करना ही है ना अब देखो इसको क्या कर सकते हैं cx plus d और x x plus 1 का whole square है इसको तोड़ देंगे तो x square plus 2x plus 1 इस तरीके से तूट जाएगा ठीक है गुना करना है तो अब तो गुना कर सकते हैं आप सब गुननखन को अलग-अलग कर लिए तो 1 is equal to गुना करते हैं a को x cube से गुना करेंगे तो a x cube plus a x plus a x square और plus a बचेगा ना अब b की बारी तो b को x square से गुना करेंगे तो b x square plus b बचेगा अब बारी c x का c x plus d का दोनों से गुना करेंगे c x को c x square से गुना करेंगे तो c x cube हो जाएगा plus c x को 2 x से गुना करेंगे तो 2 c x square हो जाएगा c x को 1 से गुना करेंगे तो plus c x होगा D को X² से गुना करेंगे तो फलेश D X² हो जाएगा 2X से गुना करेंगे तो 2D X हो जाएगा These two D 2 को 1 से कुना करेंगे तो फलेश D हो जाएगा इस तो पूरा बोड़ी चल गया पूरा लंबा चला गया चलिए कोई दिक्त नहीं है यहाँ पर तीन वो अलग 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 आ रहा है वो XQ बला रहा है XQ स्कुराइड बला रहा है X बला रहा है X बूला रहा है CDS बात तो A इस्में से XQ balay को अलग करते है XQ का गुनाँ कितना A है और XQ बला को खुझते हैं खोजेंगे x square वाला को, तो plus में x square ले लेते हैं, x square वाला का ये रहा, a, यहां से, plus b, और x square वाला यहां से, plus 2c, और x square वाला खोजेंगे, तो यहां रहा, plus d, हो गया, x square वाला का भी काम खतम, अब x वाला को खोजेंगे, तो plus x, x वाले को खोजें, x वाला यहां रहा, a, और एक्स वला कहां है एक्स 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 यहां रहा पलस सी और एक्स वला कहां रहा यहां रहा पलस टू डी ठीक है यह हो गया अब कॉंस्टेंट ए भी सी डिया केला होगा सो वला खोज लेते हैं तो ए भी सी डिया केला कहां है भाई ए यहां रहा बी यहां रहा और डी यहां रह आ है क्या करने पर तुल ना करने पर चार वो समी करनाये गा यहां से ठीक है एक्स क्यूब का फुसक्ट श्ट टो credentials D और इधार एक्सटर का गुनांक कितना है कुछ नहीं है तो 0 है एक्स का गुनांक देखो तो A पलस C पलस 2D ब़ावर 0 इसको मानलो समेकरन 3 0 क्यों कर रहे हैं इधार X का गुनांक है इधार नहीं है तो 0 ही होगा अचरपद देखो A पलस B पलस D बड़ाबर इधर तो अचरपद है ये प्लस B प्लस D इधर अचरपद कितना एक है तो ये हो जाएगा एक इसको मानलो समेकरन चाल अब 4000 समेकरन को हल करके आपको चार चार कौनस्टینट कमान जयात करना है तो कि श्बाधी में क्या है A B C D ही है तो इसको भी प्यारी तरीका समझेगे यहां तक स्क्रीन सोट लेकर की नोट करना चाहते हैं कि यह फिर बढ़ते हैं आगे के प्रोसेस पे तो प्यारे भाईओ देखे इस तरीके का जो भी समीकरन होगा उसको कैसे सॉल्ब करेंगे तो देख सकते हैं इसमें कुछ देखेंगा गौर से तो खुदी समझ में आ जाएगा देखेंगा यहाँ A पलस C यहाँ भी है और A पलस 3 से चलते हैं मतलब 1 में से 3 को घटाते हैं समीकरन 1 में से 3 को घटाएंगे तो नीचे वाले के चीन बधल जाएगा A पलस C कट जाएगा बचेगा क्या माइनस 2D बचेगा बराबर में 0 बचेगा इसका मतलब यहाँ से D का मान d b क्या आ गया 0 आ गया अब देखो D का मान 0 जीरो आ गया उससे और क्या कर सकते हैं तो देखते हैं इसमें यदि हम चलेंगे तो हमको C का भी मान मालूम होना चाहिए A का B का अलग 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 चलते हैं इसमें चलेंगे तो D का मान 0 रख देंगे तो A और B में हमको relation पता चल जाएगा ठीक है तो समीकरन 3 से चलते हैं थोड़ा सोच कर चलना पड़ेगा इस step पे question में समीकरन 4 से है ना 4 से समीकरन 4 से 4 में क्या है A पलस B पलस D तो A पलस B बरावर क्या आ जाएगा 1 आ जाएगा चुकिए D का मान तो 0 है ना 0 हम रख दिये से इधा से ठीक है तो यहां से देखिएगा कि B का मान क्या आ गया minus 1 minus A आ जाएगा B का मान क्या आ जाएगा 1 minus A यहां से आ जाएगा अब हम क्या कर सकते हैं अब और क्या कर सकते हैं थोड़ा गौर से और देखेंगे तो हमको A पलस B का मान मालूम है कि क्या है 1 a plus B कै जग हपर यदे यह 1 रख देते हैं और D के बहुत कर जगपर 0 रख देते हैं यहां से C का मान निकल जाएगा तो चलिए 2 से आज गमाद क्या है 1 गेट्स और गया से यह 0 हो जाएगा बराबर 0 तो यहां से क्या निकलेगा 2C बड़ाबर minus 1 आएगा तो C का value क्या आजाएगा minus 1 by 2 आजाएगा पुचले किस चीज का मान निकला हमको D का और C का मान निकल गया D का और C का मान निकल गया D और C का मान इसमें रखेंगे तो A का मान निकल जागा यहां से ठीक है निकलेगा कि नहीं निकलेगा बिल्कुल तो कहां करे यहीं करते हैं समी करण किस में रखेंगे तो c का और d का मान हमको मालम चल गया है तो 3 से चल रहे हैं समी करण 3 से क्या चीज़ है इस तरीके से नहीं माइनस दे करके 1 by 2 इस तरीके से और पलस 2D है तो यह तो 0 हुई ही जाएगा बराबर क्या हो जागा 0 मतलब A का value क्या आगए यहां से 1 by 2 ठीक है A का value 1 by 2 आगए देखें कितने यासानी तरीके से कि धीरे-धीरे करके समझ समझ के सब का value निकाल लिए D का मान निकल गया C का मान और A का भी value निकल गया B का value निकालना है तो देखें B का value यहां से निकल सकता है 1 minus A से ठीक है तो यहां से हम लिखते हैं चुकि A plus B बराबर क्या था 1 था तो B बरावर क्या आ गया 1-A A का value आपको पता है ना कितना है 1 बटा 2 है तो 1 में से हम 1 बटा 2 घटा देंगे एक जगा पर 1 by 2 रख दिए तो B का value भी क्या आ गया 1 by 2 बात के लिए A का value आ गया 1 by 2 B का value 1 by 2 C का value minus 1 by 2 और D का value 0 अब क्या करना है integral गयाद करना है तो निचे वाले को clean करेंगे फिर इसका integral साफ दोर पर गयाद करेंगे तो प्यारे भाईयों देखे हमने माना किसको था इस पूरे term को हमने ये चीज माना था तो उसका value पूट करते है नाव ठीक है नाव इसको integral of a का value कितना है 1 by 2 है ना तो 1 by 2 constant बाहर में ले लो integral of 1 upon x plus 1 बच जाएगा ठीक है integral x के साफ इक b का value हमने क्या निकाला है 1 by 2 ही निकालने है तो plus 1 by 2 integral of 1 upon x plus 1 का whole square हो जाएगा integral x के साफ इक c x plus d है ना दोनों है c का मान कितना निकला है minus 1 by 2 तो चलिए minus 1 by 2 को बाहर में ले लो d का value तो 0 ही है ना 0 हो ही जाएगा 1 by 2 c का मान हम बाहर निकाले minus 1 by 2 बच गे अंदर में सिर्फ x upon में x square plus 1 integral किस के साफ इक एक एक चुग दी का value 0 था 0 आगे c x सिर्फ बच रहा था c का जो भी मान था constant था बाहर ले ले लिए बच अंदर में x से के ला बच गे बात clear है यहां तक तो देखिए इसका integral क्या हो जाएगा 1 by 2 log of mod of x plus 1 हो जाएगा और plus 1 by 2 और into 1 upon x square का integral क्या होता है minus 1 by x यह हो जाएगा minus 1 divided by x मतलब सिर्फ पावर एक बच जाएगा x plus 1 ठीक है और minus देखिए अगर नीचे में x square plus 1 है अगर x square का आप z मानते हैं तो उपर में उसका derivative 2x होना चाहिए तो उपर में अगर 2 से हम multiply करेंगे तो भाग भी करना परेगा तो नीचे में हम क्या करते हैं अब देखो 1 by 2 log of mod of x plus 1 हो गया और इसको हम क्या लिख सकते हैं गुना करेंगे तो minus 1 by 2 into x plus 1 इस तरीके से और ये क्या हो गया minus 1 by 4 इसका integral log of mod of x square plus 1 plus c constant यह आपना प्यारास answer बुक में देखो भाई मिस्प्रेंट है answer में यहां पर 3 by 4 दिया हमने कई तरीके से question को solve करने का कोसिस किया रेकिं फिर भी answer नहीं आया इसका मतलब question में ही missprint है ठीक है तो question में missprint नहीं है बुक में answer में missprint है 3 by 4 दे दिया वहां पर 1 by 4 होगा बागी सब कुछ साफ है इस तरीके से आप question को solve कर सकते हैं तो प्यारे भाई अपना question number 30 भी है बहुत ही प्यारा सा देखिए integral of x square upon x square plus 1 into x square plus 4 है इसमें कुछ hint दिया हुआ है hint यह दिया हुआ है कि z जो है x square को हम मानेंगे z तो यहां से हम क्या करते हैं मान लेते हैं z बराबर क्या x square इसका derivative नहीं निकालना है कोशीपल के लिए हमने माना है तो देखिए का यहां से अगर कोशीपल के लिए माने है तो क्या हो जाएगा यह x square के जाएगा पर z हो जाएगा upon क्या हो जाएगा z plus 1 और into में क्या हो जाएगा z plus 4 अब इसको hint में दिया हुआ यह पूरे term को कुश मानने के लिए दियो न लेकिन वो चीज आया कैसे है वो चीज देखिए इसको break करेंगे अलग अलग तोड़ना है तो z plus 1 इस तरीके से हम लिख देंगे और z plus 4 इस तरीके से लिख देंगे ठीक है अब उपर में क्या आने वाला है जेड पलस 4 को 0 करने के लिए z का value क्या रखना चाहिए तो z का value minus 4 रखना पड़ेगा तो minus 4 रख देते हैं और divide में इसमें value रखेंगा minus 4 तो कितना आएगा यह आ जागा minus 3 इसी तरीके से यहां से minus से minus cancel हो गया बीच में plus का symbol दे देंगे तो क्या आएगा अपना अभी गुरंखन जो है minus 1 upon 3 into z plus 1 आ गया और plus यह हो जागा 4 upon 3 into z plus 4 ठीक है इसका integral आपको x के साब x ग्याद करना है तो क्या करेंगे आप direct से आप क्या करो इसको लिख लो now ठीक है जिस तरीके से है constant है ना minus 1 by 3 integral of one upon z plus 1 है ना जैन्द हमने माना था कि स्कूर को एक से स्कूर को लिख लिख लेते हैं प्लस 1 integral x के साब x और पलस यहां से 4 by 3 constant बाहर आज जाएगा integral of one upon z माने थे x स्क्राइब को तो x स्कॉर और पलस 4 लिखना है तो इसको हम 2 का स्कूर लिख सकते हैं integral x के इसका integral होता है तो यह जगा 1-1 by 3 इसका a कितना 1 है तो कोई दिक्कत नहीं है सीधे हम क्या करेंगे 10 inverse x लिख देंगे पलस यहां 4 by 3 और इसका integral क्या होता है 1 by a 10 inverse x तो a का मान कितना है 2 है तो 2 से भाग भी दो देना परेगा और 10 inverse क्या हो जाएगा x तो x plus c हो जाएगा constant तो देखें कि यहां 2 से 2 दो दो नी 4 कट रहा है अब एक लाइन और लिखना पड़ेगा एक चीज़ के चलते तो minus 1 by 3 10 inverse x हो गया और plus 2 by 3 10 inverse x हो जाएगा ठीक है और plus c यही रहा प्यारा सा answer और इसी के साथ अपने exercise 19.13 का खतम हो गया पूरा the end हो गया बहुत ही प्यारे तरह के से चैप्टर को भी समझेंगे प्यारे वीडियो कैसी लगई आपको जरूर पताएगा कमेंट करके अगर वीडियो को लाइक किजिएगा अगर चैनल पर आए हैं पहली बार या फिर पहली बार देख से हैं हमारी यह चैनल यह चैनल मेरा नहीं आप लोगों का है अभी कोई अर्निंग नहीं है कोई पैसे नहीं कमा रहा हूं बस आप लोगों का सपोर्ट चाहिए ज्यादा से ज्यादा जितना ज्यादा सपोर्ट कर सकते हैं आप लोगों का दिल से धन्यवाद जो भी सपोर्ट कर रहे उ